स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। जगद्गुरु स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। योगी राज स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। योगी राज स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। जगद्गुरु स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। योगी राज स्वामीज्यूलाई सम्झौँ भित्री मनले। एक सय सत्र वर्षसम्म खाली पाउ हिँडेर। एक सय सत्र।
शेषदयापात्रं धीभक्त्यादिगुणार्णवं यतीन्द्रप्रवणं वंदे रम्यजामातरं मुनिम्। सौम्यजामातृयोगीन्द्रचरणाम्बुजषट्पदं देवराजगुरुं वंदे दिव्यज्ञानप्रदं शुभम्। श्री देवराजगुरु स्वामी जी के द्वारा विरचित वरवर मुनि दिनचर्या नामक ग्रंथ का अनुभव ले रहे हैं हम लोग। इस ग्रंथ में अब तक तीन श्लोकों का अर्थानुभव किए हैं। चौथा श्लोक का अर्थानुभव करना है। जैसा ये नाम दिखाता है वैसा ही ये ग्रंथ वरवरमुनि स्वामी जी उनकी दिनचर्या को बताने वाला एक ग्रंथ है। हमें किसी की दिनचर्या को देखकर हमारी दिनचर्या को अच्छी तरह करना है तो ये वरवरमुनि स्वामी जी की दिनचर्या जो है वो अत्युत्तम स्थान होगा जिससे हम इंस्पिरेशन ले सकते हैं। इसलिए इनकी जो दिनचर्या है उसका अनुसंधान ही हमारे लिए श्रेयोदायक है और उनके जो अनुष्ठान हैं उनको हम अपनाएं तो और भी अच्छा होगा, बेहतर होगा। तो क्या है ना, वो सन्यासी थे तो सन्यास आश्रम के अनुगुण कुछ अनुष्ठान होंगे और जो हमारा आश्रम है जिसमें हम हैं उसका अनुगुण आचरण हमें करना पड़ेगा। इसलिए जिन अंशों को लेना है उन अंशों को लेना है और सावधानी से हमें आचरण करना है। ये जो पूर्व दिनचर्या और उत्तर दिनचर्या है, इसके बहुत सारे व्याख्यान हैं, जिनमें, जिनमें से एक व्याख्यान वीरराघव स्वामी के द्वारा विरचित है। दास इस व्याख्यान के बारे में पहले भी बता चुका हूं, पर यहाँ क्यों बता रहा हूं, क्योंकि उस व्याख्या का नाम वो रखे हैं सदाचार दीपिका। दिनचर्या का व्याख्यान है, उसका नाम रखे हैं सदाचार दीपिका। जो सदाचार है उस सदाचार को दिखाने वाला एक ग्रंथ है वरवरमुनि दिनचर्या नामक ग्रंथ। उसको अच्छी तरह प्रकाशित करने वाला ये व्याख्यान है। इसलिए उनसे, इस ग्रंथ से हम इतने सारे सदाचारों को जान सकते हैं। इस विषय को यहाँ पहले हम सभी को जानना है। पर ये क्या है ना, वरवरमुनि स्वामी जी की जो दिनचर्या है उसके बारे में बताने के पहले देवराज गुरु स्वामी वरवरमुनि स्वामी जी के साथ आपका संबंध कैसा हुआ इसके बारे में बात करते हैं। तो देवराज गुरु स्वामी श्रीरंगम के पास आ रहे, श्रीरंगम आ गए, वरवरमुनि स्वामी जी का दर्शन के लिए आ रहे हैं। जब वो आए थे तब वरवरमुनि स्वामी जी इनके आगे आ गए, यानी ये वरवरमुनि स्वामी जी के दर्शन के लिए जा रहे हैं, तभी वरवरमुनि स्वामी जी इनके पास आ रहे हैं। तो उनको देखते हुए ही देवराज गुरु स्वामी समझते हैं, अरे मेरा उद्धार करने के लिए मुझे ढूंढते हुए स्वामी आ रहे हैं। ऐसी सोच से यहाँ श्लोकों की रचना कर रहे हैं देवराज स्वामी। यहाँ एक और विषय बताया जाता है। देखिए ना, हमारे संप्रदाय में बोला जाता है कि आचार्याभिमान ही उत्तारक है। आचार्याभिमान ही उत्तारक है। ये आचार्याभिमान दो तरह का हो सकता है। कैसा? अरे मैं मेरे आचार्य के विषय में बहुत अभिमान रखा हूं, यानी मैं उन पर इतना विश्वास भक्ति रखा हूं, वो हमें कार्यकर होगा क्या? हाँ, हो सकता है। हम आचार्य के ऊपर अभिमान रखते हैं, वो भी कार्यकर हो सकता है, पर हमारे संप्रदाय में बोला जाता है कि उससे भी बेहतर क्या है, वो आचार्य हम पर अभिमान रखे तो। तो हम आचार्य को वे, वे हमारे आचार्य है ऐसे सोचते हैं, उससे भी बेहतर है उस आचार्य को हमें देकर ये मेरा शिष्य है, ये मेरा एक संबंधी है, ऐसे वो आचार्य हमारे विषय में सोचे तो वो और भी बेहतरीन है, ऐसे बोलते हैं। इसलिए हम जाके आचार्य को स्वीकार करें, इससे भी बेहतर है वो आकर हमें स्वीकार करें।
यहाँ देवराज गुरु स्वामी वरवर स्वामी जी को आते हुए देखते ही ऐसे सोचते हैं, अरे मेरा उद्धार के लिए ही स्वामी आ रहे हैं, ऐसा सोचकर वहां जब वो सन्निवेश हुआ था उसका वर्णन कर रहे हैं इस प्रबंध में, इस स्तोत्र में। तो वरवरमुनि स्वामी कैसे हैं? जब इस सन्निवेश में देवराज गुरु स्वामी वरवरमुनि स्वामी जी को देखे तब उनका उनका वर्णन कर रहे, तब जैसे थे ऐसा उनका वर्णन कर रहे हैं इस स्तोत्र में। यहाँ हम देखे हैं वरवरमुनि स्वामी भगवान के दर्शन के लिए पधार रहे थे। वो कैसे थे? क्षीर सागर खुद एक विग्रह बनाकर आए तो ऐसे वरवरमुनि स्वामी जी का दिव्य मंगल विग्रह विराजमान है और उनके चारों ओर प्रकाश है, प्रकाश परिवेष्टितम ऐसा हम देखे थे, इसलिए वो बहुत तेजस्वी दिख रहे हैं, ऐसा भी देखें। और उसके बाद चौथे श्लोक में बोलते हैं, पार्श्वतः पाणिपद्माभ्यां परिगृह्य भवत्प्रियौ विन्यस्यन्तं शनैरङ्घ्रि मृदुलौ मेदिनी तले। तो वरवरमुनि स्वामी पधार रहे हैं, तब क्या कर रहे हैं ना, अपने दोनों हाथों से वो दो शिष्यों को पकड़ते हुए आ रहे हैं। पार्श्वतः, अपने दोनों पार्श्व में, पाणि पद्माभ्याम, अपने अरविंद की तरह जो पानी है यानी कर है, हाथ है, उनसे भवत्प्रियौ परिगृह्य, आपके जो प्रियतम शिष्य है उनको पकड़ते हुए आ रहे थे, ऐसा बोल रहे हैं यहाँ देवराज गुरु स्वामी। यहाँ ये दो लोग कौन हैं, दो लोग कौन हैं, ये सब बहुत सारे लोग बहुत सारे निर्वाह बताते हैं। ऐसा बताया जाता है कि ये दो लोग कोई और नहीं अपितु वाधूल वरदनारायण स्वामी, जिनको कोयल अन्नन अन्नन स्वामी बोलते हैं, वो और उनके अनुज, उनके अनुज उनके भाई जिनको बोलते हैं श्रीनिवास गुरु स्वामी, इनको कोयल अप्पन स्वामी बोलते हैं। एक है कोयल अन्नन स्वामी और दूसरे हैं अप्पन स्वामी, ऐसा बोले बोले जाते हैं वो। तो इन दोनों लोगों को पकड़कर वरवरमुनि स्वामी आ रहे थे, ऐसा बोला जाता है। और भी बहुत सारे निर्वाह हैं, यानी बहुत सारे शिष्य हैं ना वरमुनि स्वामी जी के, इसलिए उनको पकड़कर ऐसा बोला जाता है। यहाँ भवत प्रिय, आपके जो प्रिय है, इस भवत प्रिय शब्द का भी दो तरह का निर्वाह कर सकते हैं।
एक तो भवतः प्रियौ भवत्प्रियौ, आपके जो प्रिय हैं, ऐसा भी बोल सकते हैं। और दूसरा अर्थ है आप प्रिय है जिनको, बहुव्रीहि समास में ऐसा हो जाता है। तो आपके प्रिय है वो, आप उनके प्रिय हैं, ऐसे दो जो शिष्य हैं उनको पकड़कर आप आ रहे हैं। वो कैसे आ रहे हैं? विन्यस्यन्तं शनैरंघ्री मृदुलौ मेदिनी तले। वो अपने अंघ्री, अंघ्री माने अपने श्री चरणारविंद, अपने श्री चरणारविंदों को शनैः बहुत धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे विन्यस्यंतम रखते हुए आ रहे हैं। वरवरमुनि स्वामी जी धीरे धीरे अपने श्री चरणारविंदों को आ, विन्यास करते हुए आ रहे हैं। तो यहाँ क्यों धीरे धीरे आ रहे हैं? तो बोला जाता है मृदुलौ, उनके श्री चरणारविंद बहुत मृदु है, यानी सुकुमार है। तेजी से आए तो आ, वो सहन नहीं कर सकते, इसलिए वो बहुत धीरे धीरे आ रहे हैं। और मृदुलौ मेदिनी तले विन्यस्यंतम रखते हुए, कहाँ रखते हुए? मेदिनी तले, भूतल में रखते हुए आ रहे हैं। यहाँ एक और विषय हम देख सकते हैं। आचार्य लोग है ना, जब भी वो देवालय के दर्शन के लिए जाते हैं तब क्या करते हैं? बहुत धीरे धीरे जाते हैं, धीरे धीरे आते हैं। तेजी से जाते नहीं, तेजी से आते भी नहीं। हम जब कुछ दिव्य देश दर्शन के लिए जाते हैं ना, हम क्या करते हैं? अरे स्वामी हम दो दिन के लिए यहाँ आ रहे हैं, यहाँ पास में जो भी दिव्य देश है उन सभी का दर्शन हमें करना है, ऐसा बोलकर किसी एक दिव्य देश का भी अच्छी तरह दर्शन नहीं करते हैं, ऐसा हो जाता है। अरे स्वामी आज यहाँ आलवार तिरुनहरी कुरुकापुरी जाने वाले हैं, वहाँ पास में उसको मिलाकर नव तिरुपति है, उन सभी का दर्शन एक दिन में हमें करना है। बहुत तेजी से जाते हैं और बाद में कुछ पूछे तो कहाँ दर्शन हुआ, क्या हुआ, को कुछ भी याद नहीं रख रहता है, क्योंकि इतने तेजी से जाए जाए तो क्या होगा, कुछ भी याद में नहीं रहेगा और अंत में उसका अनुभव ही नहीं रहेगा, उसका प्रयोजन ही नहीं रहेगा। इसलिए क्या करना चाहिए, धीरे धीरे जाना है। एक दिव्य देश का दर्शन हो तो भी पूर्णतया उसका दर्शन करना चाहिए, उसका वैभव सुनना चाहिए, ऐसा ही करना चाहिए हमें। देखिए, ऐसा बोला जाता है कि हमारे आचार्यों में पराशर भट्टर जी और पुल्ले तिरुनरयूर अरयर स्वामी ऐसे थे। ये क्या करते थे, भगवान की दर्शन के लिए जाते थे और जब लौटते थे सभी लोग बहुत तेजी से चले जाते। आप देख सकते हैं, आ, भगवान का उत्सव कुछ होता है, उत्सव के होने के बाद बड़ी भीड़ आती है, इतने लोग बाहर तेजी से चले जाते हैं।
आ, पर उस समय में पराशर भट्टर स्वामी जी बहुत धीरे धीरे चलते थे। धीरे धीरे क्यों? वो मंदिर में एक एक मंडप को देखते हुए, एक एक मंडप को, एक एक प्राकार को, एक एक गोपुर को ऐसा देखते हुए देखते हुए धीरे धीरे चलते थे। क्योंकि उनका मानना यह है कि सिर्फ भगवान ही हमारे लिए उद्देश्य नहीं, अभी तो भगवान का संबंध रखने वाले ये एक एक प्रदेश है ना, ये सभी हमारे लिए उद्देश्य है। ऐसी सोच से एक एक मंडप को देखते हुए, अरे इसी मंडप में तो रंगनाथ स्वामी इस उत्सव के लिए आते हैं, इसी मंडप में तो स्वामी किसी और संदर्भ में आते हैं, ऐसा एक एक मंडप को देखते हुए और एक एक गोपुर का भी दर्शन लेते हुए ऐसा वो धीरे धीरे चलते थे। इसलिए यहाँ भी वरवर मुनि स्वामी जी धीरे धीरे चल रहे हैं, क्योंकि ये पराशर भट्टर स्वामी जैसे थे वैसे ही है ये। इसलिए एक एक वस्तु का आ, अच्छी तरह दर्शन करते हुए, उन सबका मंगलाशासन करते हुए ही चलते थे हमारे आचार्य। इसलिए तेजी से चलने का कुछ वहाँ काम नहीं है, इसलिए धीरे धीरे चलते थे। यहाँ मठ के अंदर है, पर ऐसा हम सोच सकते हैं वो साधारणतः वो धीरे धीरे ही चलते हैं इस कारण वशात। इसलिए दास यहाँ ऐसा बोल रहा था। तो शनैः ही धीरे से मृदुलौ अंघ्री, जो अत्यंत सुकुमार श्री चरणारविंद है उनको मेदिनी तले भूतल में विन्यस्यंतम रखने वाले वरवर मुनि स्वामी। तो इस श्लोक में इतना ही विषय है। वरवर मुनि स्वामी अपने दो करारविंदों से अपने प्रिय शिष्यों को पकड़कर ऐसा बाहर आ रहे हैं, धीरे धीरे से अपने पैर रखते हुए आ रहे हैं। हाँ, एक विषय बोला जाता है, प्रेमस्थानं वरवर मुने सन्तु सन्तशतं ते तुल्यः को वा वरद गुरुणा तेषु नारायणेन। वरवर मुनि शतक में बोलते हैं देवराज गुरु स्वामी, अरे वरवर मुनि स्वामी आपके बहुत सारे प्रिय शिष्य हैं, पर उनमें ये वरद नारायण गुरु स्वामी जो है ना, उनकी तरह कोई और नहीं है। इसलिए आपके प्रेमस्थान बहुत सारे लोग हो सकते हैं, पर ये वरद नारायण स्वामी जितने आपके लिए प्रिय है ऐसा कोई और नहीं है, ऐसा बोलते हैं। इसलिए ऐसा प्रियतम वरद नारायण गुरु स्वामी और एक और शिष्य को भी पकड़कर वो आ रहे हैं। ये उस सन्निवेश का वर्णन इस चौथे श्लोक में होता है। और इसके बाद पांचवा श्लोक, आम्लान कोमलाकार माताम्र विमलांबरम आपीन विपुलोरस्कम आजानुभुजभूषणम। ये पांचवा श्लोक है। और भी वर्णन कर रहे हैं। आम्लान कोमलाकारम, यहाँ अम्लान कोमलाकारम, ये अम्लानः ऐसा है, ये अम्लानः कोई एक, आ, एक तरह का फूल है, एक तरह का फूल है, उसको अम्लानः, या क्या है ना, अम्लान कोमलाकार ऐसा भी है, आम्लान कोमलाकार, ऐसे दो पार्ट है। अम्लान भी बोल सकते हैं, आम्लान ऐसा भी बोल सकते हैं। आ, उसका अर्थ क्या है? उसका अर्थ है कि एक अम्लान माने एक फूल है जिसकी तरह कोमल है स्वामी। आम अम्लान कोमलाकारम और आम्लान कोमलाकारम, उसका अर्थ यही है। तो यहाँ बोलते हैं वरवर मुनि स्वामी जी का जो दिव्यमंगल विग्रह है ना, वो अम्लान कोमलाकारम, तो अम्लान जो फूल है उसके तरह बहुत कोमल है स्वामी, ऐसा कोमल है। तो एक अम्लान शब्द का अर्थ ये एक फूल है जिसकी तरह कोमल आकार है, कोमल दिव्य मंगल विग्रह के स्वामी का, ये एक अर्थ है। या कांची प्रतिवादी भयंकर अनंगराचार्य स्वामी बोलते हैं ऐसा नहीं, ये स्वामी उनका थोड़ा उम्र अधिक ही है वरवर स्वामी जी का, ऐसा वर्णन जब हो रहा है तब, इसलिए स्वामी के आ, शरीर में थोड़ा म्लान, उनका जो शरीर है ना उसमें थोड़ा म्लानी हुआ है, इसलिए आम्लान कोमलाकारम ऐसा यहाँ बता रहे हैं। आम्लान माने आ इस उपसर्ग से यहाँ आंग बोलते हैं, उस उसके कारण यहाँ क्या मिलता है, स्वामी जी के श्री जो दिव्यमंगल विग्रह है उसमें म्लानी यानी क्या बोल सकते हैं, थोड़ा वीकनेस बोल सकते हैं, ऐसा वीकनेस दिख रहा है पर वो बहुत ज्यादा नहीं है, क्योंकि जिनका उम्र ज्यादा है उनका तो वीकनेस होता ही है। इसलिए ऐसे स्वामी के जो श्री चरण दिव्यमंगल विग्रह है उसमें वो जो वीकनेस है ना वो दिख रहा है, पर कांची स्वामी बोलते हैं ये उनके लिए एक आभूषण के तरह है। वहां बोलते हैं किमिव हि मधुराणाम मंडनम नाकृतीनाम। जो लोग बहुत सुंदर होते हैं ना, वो सुंदर लोग जो भी करें काम, जो भी आभरण पहने, वो सभी सुंदर दिखते हैं। तो कुछ लोग ऐसे सुंदर होते हैं, उन उनके द्वारा की जाने वाले सभी काम और वो जो भी धारण करते हैं वो सभी सुंदर दिखते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कितना भी मेकअप करें, कितना भी कुछ भी करें, वो सुंदर नहीं दिखते हैं। तो यहाँ स्वामी बताते हैं वरवरमुनि स्वामी जी का सौंदर्य इतना है कि उनमें जो वीकनेस है, जो मलानी है, वो भी उनके लिए सौंदर्यापादक ही है। इसलिए वो जो म्लानी है वो भी उनके लिए सौंदर्यापादक है। इसलिए ये कुछ यहाँ ये उनका गुण ही है न तो दोष, ऐसा स्वामी बताते हैं। तो आम्लान कोमलाकारम, आम्लान कोमलाकारम, थोड़ा म्लान जो और सुकुमार जो आकार है, दिव्यमंगल विग्रह है, उसको रखने वाले आम्लान कोमलाकारम आताम्र विमलांबरम, आताम्र विमलांबरम। ये स्वामी जो है ना, उनका काषाय का वर्णन कर रहे हैं अब। आम्लान कोमलाकारम आताम्र विमलांबरम। ये ताम्र, ताम्र शब्द यहाँ रक्त वर्ण का वाचक है, यानी वरमुनि स्वामी जी तो संन्यासी है ना, संन्यासी तो काषाई वस्त्र को ही पहनते हैं, तो वो काषाय वस्त्र कैसा है? आताम्र है। आताम्र शब्द का अर्थ क्या है ना, पूरी तरह, आताम्र पूरी तरह वो, वो रक्त वर्ण में है, काषाय वर्ण में है, इसलिए आताम्र विमल अंबरम। विमल माने निर्मल, मल रहित है, तो बहुत शुद्ध है उनका वस्त्र, इसलिए आताम्र है और विमल है। ऐसा विमल अंबर वस्त्र, वस्त्र को पहनने वाले स्वामी आताम्र विमलांबरम। यहाँ आ, विमल शब्द का दो तरह का अर्थ बोल सकते हैं। एक है मल रहित यानी शुद्ध है, और एक और विषय है कि ये स्वामी जी का जो दिव्य मंगल विग्रह है ना, उसके चारों ओर प्रकाश है। वो प्रकाश जाकर जब उनके वस्त्र में पड़ता है ना, उनके वस्त्र में भी वो फल फले दिख रहा है। वो भी कैसा है, वो भी और प्रकाशमान है उनका वस्त्र, इसलिए उस प्रकाशमानता को यहाँ विमल ऐसा स्वामी बता रहे हैं, ऐसा भी वर्णन किया जाता है। तो आताम्र विमल अंबरम, ये रक्त है पर प्रकाशमान है, ऐसा जो अंबर है उसको पहनने वाले हैं स्वामी आताम्र विमलांबरम। यहाँ एक विषय बताया जाता है। पहले हम देखे थे कि आ, स्वामी जो है ना, स्वामी एक क्षीर सागर की तरह है। ये क्षीर सागर में क्या होता है ना, उन उसमें क्षीर सागर ही नहीं, कोई भी समुद्र हो, उस समुद्र में ये विद्रुम, विद्रुम बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, कोरल्स बोलते हैं, ये बहुत रेड होते हैं ना, जो लाल रंग के होते हैं, जिनसे माला भी करते हैं, लाल रंग के होते हैं, कोरल्स होते हैं, प्रवाल बोलते हैं, विद्रुम बोलते हैं उनको। ऐसा विद्रुम वो सागर में मिलते हैं। तो स्वामी क्षीर सागर है ना, क्षीर सागर से उत्पन्न हुआ ये विद्रुम की तरह उनका जो काषाय है ना वो दिख रहा है, ऐसा भी यहाँ वर्णन की जाता है। तो ये हुआ उनका आम्लान कोमलाकारम, आम्लान कोमलाकारम आताम्र विमलांबरम आपीन विपुलोरस्कम आजानु भुजभूषणम। और भी बोलते हैं आपीन विपुलोरस्कम, आपीन माने उन्नत, तुंग उन्नत वक्ष, और विपुल, विपुल माने वो जो वो विशाल है। तो स्वामी जी का वक्षस्थल कैसा है? वो उत्तुंग है और विशाल है। आपीन विपुल उरस्कम, आपीन माने उत्तुंग, विपुल माने विशाल, उरहा माने वक्षस्थल। ऐसे वक्षस्थल वाले स्वामी आपीन विपुलोरस्कम आजानुभुजभूषणम। आजानुभुजभूषणम, आजानुभुजभूषणम माने उनका जो भुज है, यानी उनके, उनके जो हाथ है वो कहाँ तक है? उनके जानु के तक। आजानुभुज, आजानुभुज भूषणम। यहाँ ऐसा है कि जानु का, जानु तक जो भुज है ये स्वामी के लिए भूषण है। आजानुभुज भूषणम, ये भुजाओं को ही वो भूषण के रूप में धारण कर रहे हैं, क्योंकि संन्यासी है ना, तो कोई और भूषण नहीं। क्या भूषण है? वो जो भुजाओं है, भुजा है वही उनके लिए आभूषण है। इसलिए उन भुजाओं के कारण स्वामी और भी सुंदर दिख रहे हैं। इसलिए यहाँ बताते हैं आजानुभुज भूषणम, आजानुभुज भूषणम, ऐसा यहाँ हुआ। तो यह प्रश्न आएगा, स्वामी उनके जो भुजाएं हैं वो आजानु है क्या? क्योंकि स्वामी तो अब दोनों शिष्यों को पकड़ रहे हैं, पकड़ने के समय कैसे इनको पता चला कि वो आजानु है? तो एक विषय ऐसा बोला जाता है कि हाँ वो ऐसा पकड़े हैं, पर स्वाभाविक रूप से तो उनके भुजाएं जानु तक तो रहेंगे, इसलिए उस स्वरूप का अनुसंधान करके ऐसा यहाँ देवराज गुरु स्वामी बोल रहे हैं, ऐसा बोल सकते हैं। और दूसरा एक समाधान है कि नहीं, पकड़ रहे हैं, कभी-कभी तो नीचे छोड़ेंगे ना, कभी-कभी छोड़कर भी हाथ रखेंगे, तब उसका अनुसंधान करके ऐसा बता रहे हैं, ऐसा भी बोला जाता है। तो ऐसा जो सभी अवयव जैसे होने चाहिए ऐसे हैं। आताम आम्लान कोमलाकारम आताम्र विमलांबरम आपीन विपुलोरस्कम आजानुभुज भूषणम। आजानुभुज भूषण है ये स्वामी, ये सभी स्वामी जी का वर्णन है। और इसके बाद मृणाल तंतु संतान संस्थान धवलत्विषा शोभितं यज्ञसूत्रेण नाभिबिंब नाभिबिंब सनाभिना। मृणाल तंतु संतान संस्थान धवलत्विषा शोभितं यज्ञसूत्रेण नाभिबिंब सनाभिना। तो स्वामी जी यज्ञ यज्ञोपवीत का धारण कर रहे हैं, यज्ञ सूत्र का धारण कर रहे हैं, इसका वर्णन अगले श्लोक में है। ये क्या है ना, जब भी रामानुजाचार्य जी को, वरमुनि स्वामी जी को इनका वर्णन करते हैं, तब इस यज्ञ सूत्र के बारे में बताते हैं सभी आचार्य। देखिए ना, काषाय शोभिकमनीय शिखा निवेशम दंडत्रयोज्ज्वलकरम विमलोपवीतम उद्यद्दिनेशनिभमुल्लसदूर्ध्वपुण्ड्रम रूपं तवास्तु यतिराजदृशोर्ममाग्रे। तो सभी श्लोक में उपवीत के बारे में, यज्ञ सूत्र के बारे में तो आ, कुछ ना कुछ वर्णन आ जाता है। क्यों ऐसा वर्णन करते हैं? क्योंकि ये जो अन्य सन्यासी हैं, अन्य संप्रदाय के सन्यासी हैं, उनके उपवीत नहीं होते, उन सन्यासियों का उपवीत नहीं होता है, इसलिए ये विलक्षण है, इनका उपवीत होता है। इसको दिखाने के लिए यहाँ बार बार उपवीत का, यज्ञोपवीत का वर्णन किया जाता है। और इसके लिए बहुत सारे प्रमाण हमारे आचार्य बोलते हैं। धार्यम यज्ञोपवीतम स्यात् नवगुणान्वितम यतीनां त्रीणि शुक्लानि भवन्त्येतानि नित्यशः यज्ञोपवीतम दंताश्च तथा जंतु निवारणम। ऐसा बहुत सारे प्रमाणों में यज्ञ सूत्र का धारण आवश्यक है, ऐसा बोला गया है। इसलिए ये सन्यासी, उनका ऐसा होता है कि वो जब सन्यास लेते हैं ना, तब यज्ञोपवीत का भी त्याग कर देते हैं। पर हमारे संप्रदाय में ऐसा नहीं होता है, यज्ञोपवीत धारण सदा होता है, सदातन है। इसलिए धार्यम यज्ञोपवीतम स्यात् इतीनां त्रीणि शुक्लानि भवन्त्येतानि नित्यशः, ऐसा बोला गया है कि ये जो सन्यासी लोग होते हैं ना, सन्यासियों का तीन विषय सफेद होते हैं। ये क्या क्या है? एक है यज्ञोपवीत, उनका जो यज्ञोपवीत होता है ना वो सफेद रहता है। और दंताश्च, दंताश्च उनके जो दांत हैं वो सब सफेद होंगे। और तीसरा विषय है तथा जंतु निवारणम। जंतु निवारणम, जंतु निवारणम माने कुछ और नहीं, वो आ, उनका त्रिदंड होता है ना, त्रिदंड के आ, अंत में यानी ऊपर एक वस्त्र होता है, उसको ही जल पवित्र बोलते हैं, जल पवित्र बोलते हैं और जंतु निवारण ऐसे भी बोलते हैं। तो वो जंतु निवारण जो जल पवित्र है ना, वो भी सफेद होता है। त्रिदंड में वो जो है वो भी सफेद होता है। इसलिए इनके शरीर में देखें तो तीन पदार्थ सफेद होते हैं। एक उपवीत होता है, दंत दांत होते हैं और ये जंतु निवारण। स्वामी यहाँ क्यों दांतों के बारे में वर्णन कर रहे हैं? इसमें एक विषय है, क्या है ना, ये जो गृहस्थ लोग होते हैं उनका तांबूल चर्वण होता है। तांबूल स्वीकार करना उस उनके लिए वो विहित है। इसलिए वो जब तांबूल चर्वण करते हैं, तांबूल का क्या बोलते हैं, पान, पता नहीं कोई और अच्छा अच्छा शब्द है कि नहीं, पर उसका चर्वण करने से क्या होता है ना, दांत में कुछ लाल रंग सा हो जाता है, दांत दांतों में वो लाल रंग आ जाता है। पर ये सन्यासी लोग जो होते हैं ना, उनके लिए भोग्य पदार्थ सभी निषिद्ध है, इसलिए ये तांबूल चर्वण इत्यादि नहीं कर सकते हैं। इसलिए क्योंकि ये भोग्य पदार्थों को त्याग कर दिए, इसलिए उनका दांत सफेद रहेगा। इसलिए उसकी सूचना करने के लिए ये बोल रहे हैं दांत सफेद रहेंगे। इसलिए हमारे तिरुप्पावे में भी हम देखने वाले हैं, तो तिरुप्पावे में सेंगल पोडिक्कूरई वेणपल तवत्तवर, जब सन्यासियों के बारे में वर्णन आता है वहां गोदाजी बोलती हैं सेंगल पोडिक्कूरई काषाय वस्त्र धारण करने वाले और वेणपल सफेद दांत वाले, ऐसा बोलती है, वेणपल तवत्तवर ऐसा बोलती है। इसलिए ये यति नाम त्रीनि शुक्लानि क्यों बोल रहा था दास, ये सभी सफेद होते हैं, तो यज्ञोपवीत हो तो ही सफेद होगा ना, इसलिए पहले यज्ञोपवीत होना चाहिए। यज्ञोपवीत भी है वो सफेद भी रहता है। सब वर्णन यहाँ करते हैं। मृणाल तंतु संतान संस्थान धवलत्विषा। मृणाल तंतु, ये जो अरविंद होता है ना, पद्म, इस पद्म का जो नाल होता है उसको मृणाल कहते हैं। उस मृणाल को आप तोड़कर तोड़कर देखें तो अंदर ऐसा एक तंतु की तरह, एक क्या बोले, आ, तंतु बोलते हैं ना, तंतु माने थ्रेड, थ्रेड की तरह कुछ होते हैं, वो बहुत सफेद रंग के होते हैं, उसको ही बोलते हैं मृणाल तंतु। क्योंकि आ, ये अरविंद को देखे तो वो लाल सा होता है, पिंक कलर, और आ, उसके जो वो नाल है और जो पत्ते हैं वो सभी हरे रंग के होते हैं। इस नाल को तोड़ने पर अंदर आपको सफेद रंग के कुछ ये तंतु मिलते हैं, थ्रेड मिलते हैं। तो उनको कई जगहों पर कुछ सफेद सफेद पदार्थ के वर्णन करने के लिए उसको उपमान के रूप से कवि लोग बहुत उपयोग करते हैं। तो किसी को बहुत सफेद है ऐसा बोलना है तो वो क्या बोलते हैं, ये मृणाल तंतु की तरह है वो, ऐसा अनेक जगहों में आता है। तो यहाँ भी आता है मृणाल, मृणाल के तंतु, उन उन तंतुओं का जो संस्थान है, उनका जो सन्निवेश है, उसकी तरह धवल, धवल माने धवल शब्द का अर्थ है सफेद, ऐसा सफेद ट्विट, ट्विट माने प्रकाश, सो सफेद रंग का प्रकाश रखने वाला यज्ञोपवीत ऐसा होगा। तो मृणाल तंतु संतान संस्थान धवल ट्विट, ये क्या है, वरमुनि स्वामी जी का यज्ञ सूत्र है। तो एक और बार बोलता हूँ, मृणाल, मृणाल का तंतु वो जो थ्रेड है उसका संतान माने उसका एक ग्रुप ऐसा समझिएगा, ऐसा सन्निवेश जिसका है उसका जो सन्निवेश है ऐसा सन्निवेश वाला धवल ट्विट, इसलिए सफेद प्रकाश रखने वाला यज्ञ सूत्र ऐसा समझना चाहिए। तो इसका तात्पर्य ये हुआ कि बहुत सफेद जो यज्ञ सूत्र है ऐसा क्यों बोल रहे हैं, उसको भी बहुत स्वामी शुद्ध रखते हैं। कभी कभी ऐसा ग्रीष्म काल में, ग्रीष्म ऋतु में अन्य जब बहुत धूप होता है ना, गर्मी बहुत ज्यादा होती है, तब क्या हो जाता है ना, ये यज्ञ सूत्र वो हमारे जो स्वेद है इत्यादि है उसके कारण, पसीना इत्यादियों के कारण उसका रंग बदल जाता है।
हम्म।
इसलिए ऐसा नहीं है, स्वामी उन सभी वस्तुओं को बहुत शुद्ध रखते हैं। उनका यज्ञोपवीत जो है ना वो ऐसा प्रकाशमान सफेद रंग सा है। मृणाल तंतु संतान संस्थान धवल त्विषा, ये यज्ञ सूत्र का विशेषण है। यज्ञ सूत्रेण शोभितम, इस यज्ञ सूत्र के द्वारा शोभित है, प्रकाशमान है स्वामी। एक और विषय है यहाँ, नाभिबिंब सनाभिना। नाभिबिंब सनाभिना, ये जो नाभि होता है ना, उस नाभि तक ही यज्ञोपवीत होना चाहिए। यज्ञोपवीत को कहाँ तक होना चाहिए? नाभि तक होना चाहिए, उससे कम भी नहीं, उसे उसे लंबा भी नहीं, उसे छोटा भी नहीं। इसलिए नाभि के नाभि तक होना चाहिए यज्ञ सूत्र। तो यहाँ बोलते हैं, यहाँ नाभि तक जो है ऐसा यज्ञ सूत्र। तो उस यज्ञ सूत्र का जो जो लक्षण है वो लक्षण यहाँ परिपूर्ण रूप से है, इसको यहाँ बताते हैं स्वामी। नाभिबिंब सनाभिना, नाभिबिंब यानी नाभि, उसके सनाभि माने उसके पास रहने वाला ये यज्ञोपवीत, ऐसा नाभिबिंब सनाभिना। यूजुअली सनाभि शब्द का ये अर्थ है कि आ, आ, क्या ना एक आ, सोदर सोदर सनाभि दो एक ही है। पर यहाँ यज्ञोपवीत और नाभि कैसे सोदर बन सकते हैं? तो एक प्रदेश में वो दोनों रह रहे हैं, इसलिए सनाभि बोलते हैं। तो नाभि जहाँ तक है वहां तक ही ये यज्ञोपवीत भी है। इसलिए जो भी लक्षण यज्ञोपवीत के हैं ये सभी है। नाभेरूर्ध्वम अनायुष्यम अधस्तात्तु तपः तपः क्षयः तस्मान् नाभिसमं कुर्यादुपवीतं विजानता, ऐसा प्रमाण श्लोक है। इस प्रमाण श्लोक से ये पता चलता है कि नाभि के समान होना चाहिए यज्ञोपवीत। तो हुआ। इसके बाद अम्भोज बीजमालाभिरभिजात भुजांतरम ऊर्ध्वपुण्ड्रैरुपश्लिष्टमुचित स्थान लक्षणैः। इसके बाद देखिए ना, ऐसा वर्णन के वर्णन का भी एक क्रम है। क्या किए पहले आम्लान, पहले वरवर मुनि स्वामी जी का पादारविंद का वर्णन किए थे, है ना। विन्यस्यंतम शनैरंघ्री मृदुलो मेदिनी तरे, क्योंकि एक शिष्य के लिए अपना आचार्य का, अपने आचार्य का श्री चरणारविंद ही उद्देश्य है पहले, इसलिए पहले श्री चरणारविंदों का वर्णन किए थे। और उसके बाद एक बार आम्लान कोमलाकारम, पूरा दिव्य मंगल विग्रह का वर्णन किया। और अब तो चरणारविंद हो गए, थोड़े थोड़ा ऊपर चले तो स्वामी जी का काषाय वस्त्र दिखेगा, वो काषाय वस्त्र का वर्णन किए। उसके बाद काषाय वस्त्र से भी ऊपर आए तो उनका जो आपीन विपुलोरस्कम वक्षस्थल है उसका वर्णन किए। उसके बाद वक्षस्थल के पास जो भुजाएं हैं उनका वर्णन किए। उसके बाद भुजाओं से जो लटक रहा है यज्ञ सूत्र उसका वर्णन किए। और वहां से क्या करते हैं, अब भुजाओं में जो वो और भी लटक रहे हैं उनके बारे में बता रहे हैं। वो क्या है? अम्भोजमी बीज अम्भोज बीजमालाभिः अभिजात भुजांतरम। ये भुजांतर माने भुजाओं के बीच में रहने वाला वक्षस्थल। ये वक्षस्थल बहुत शोभित है, किसके कारण? तो बोलते हैं अम्भोज बीज माला भी। अम्भोज बीज यानी पद्माक्ष, पद्माक्ष की पद्माक्ष की जो पद्माक्ष की जो माला है वो यहाँ अम्भोज बीज माला, अम्भोज पद्म, उसका जो बीज होता है वही पद्माक्ष, उस उससे जो माला की गई है वो अम्भोज बीज माला है। ऐसे मालाओं के कारण अभिजात भुजांतरम, सुंदर वक्षस्थल वक्षस्थल वाले हैं स्वामी। अम्भोज बीज माला भी। जब यहाँ बोल रहे हैं कि अम्बोज बीज मालाएं हैं, माला नहीं, एक वचन नहीं है, वहां बहुवचन है, तो इससे ये सूचन आ, दिया जाता है कि यहाँ सिर्फ अम्बोज बीज माला ही नहीं, तुलसी माला भी है और पवित्र माला का भी धारण किए हैं, ऐसा अर्थ यहाँ मिलता है। क्योंकि आ, एक वैष्णव के लिए ये सभी सदाधारी होते हैं, यानी ये कंठलग्न तुलसी नलिनाक्षमालाः, ये बाहुमूल परिचिह्नित शंख चक्राः, ये वा ललाट फलके लसदूर्ध्वपुण्ड्राः, ते वैष्णवा भुवनमाशु पवित्रयन्ति, ऐसा एक श्लोक है। कंठ में जिनके तुलसी माला और नलिनाक्ष माला है, और ये बाहुमूल परिचिह्नित शंख चक्राः, ये जो बाहुमूल में शंख चक्र धारण करने वाले हैं, और ललाट फलके लसदूर्ध्वपुंड्राः, ललाट में ऊर्ध्वपुंड धारण करने वाले, ऐसे जो वैष्णव है ना, ते वैष्णवाः भुवनम आशु पवित्रयन्ति, वो भुवन को बहुत तेजी से पवित्र कर देते हैं, ऐसा श्लोक में आता है। इसलिए या माला भी ही है, ऐसा उस उस वचन, उस बहुवचन से सूचित है, उस बहुवचन के द्वारा साक्षात ये विषय बोल बोला जाना, बोला जा सकता नहीं है, पर वो सूचित है कि बहुत सारे मालाओं को यहाँ पहने हैं स्वामी। तो ऐसा बोला जाता है कि ये तीन जो है, तुलसी माला, तुलसी काष्ठमाला, पद्माक्ष माला और पवित्र माला, भगवान का जो पवित्र, भगवान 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 जो पवित्र मालाओं को धारण किए उस पवित्र मालाओं को धारण करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में आता है। इसलिए इन तीनों को धारण करना आवश्यक है, ऐसा बोला जाता है। तो ये सभी यहाँ विवक्षित है। यहाँ क्या है ना, इन सभी का धारण में भी थोड़े नियम है। जैसे हमारे संप्रदाय में ये कंठी माला को जो बोलते हैं, उत्तर भारत में वो बहुत फेमस है, पर ऐसा शास्त्रों में ऐसा बोला जाता है कि यहाँ से नाभि तक पहनना चाहिए। तो ये जो माला है उसको कंठ से प्रारंभ होकर नाभि तक पहनना चाहिए। इसलिए हमारे संप्रदाय में ऐसा कंठी माला पहनना वो दिखता नहीं है, इसलिए शास्त्र में तो ऐसा ही है। और ये भी है कि सदा सर्वदा हम तुलसी माला को या पद्माक्ष माला को पहन नहीं सकते, हमें शुचि होकर ही पहनना चाहिए, यानी शुद्ध होकर ही पहनना चाहिए। और जब भोजन का समय होता है या स्नान का समय होता है या मलमूत्र आदि विसर्जन का समय होता है, शयन का समय होता है, ऐसे समयों को उनको पहनना नहीं चाहिए। ऐसा पहनने से बहुत बड़ा पाप आएंगे, ऐसा बोला बोला जाता है एक प्रमाण वचन में। कोई तुलसी माला के साथ स्नान करे तो जो एक एक बिंदु उस तुलसी माला पर पड़ के नीचे गिरेगा, इतने सारे साल वो नरक में पचेगा, वो नरक में वो दुख अनु, दुखानुभव करेगा, ऐसा बोला गया है। इसलिए इन शास्त्रों के अनुसार हमारे आचार्य कुछ नियम परिपालन करते हुए इनको पहनते हैं। ऐसे नियमानुसार ही हमें भी पहनना चाहिए। तो सांप्रदायिक रूप से जो भी कहा जाता है उनको समझकर हमें पहनना चाहिए। तो ये सभी विषय प्रसंगात दास ने यहाँ बोला हूं तो हुआ। अम्भोज बीज माला भी अभिजात भुजांतरम, वो सुंदर भुजांतर है, सुंदर वक्षस्थल है स्वामी का। तो यहाँ एक और विषय हम ऐसा समझ सकते हैं, क्योंकि संन्यासी है वो कुछ और पहन नहीं सकते हैं ना, तो इसलिए वैष्णव चिन्ह जो ये है इनको ही स्वामी पहन सकते हैं। और ये जो मालाएं हैं यानी पद्माक्ष माला, तुलसी काष्ठमाला, पवित्र माला, ये ही हमारा हमारे लिए सौंदर्यदायक है, अभिजात भुजांतरम है ना। क्योंकि हमें कुछ और स्वर्ण की माला या कुछ और वो आवश्यक नहीं है। पहन सकते हैं जिनके जिनका अधिकार है, जैसे गृहस्थ हैं वो पहन सकते हैं, पर वो हमें सौंदर्य देंगे क्या? हाँ, सुंदर बनाएंगे क्या? नहीं। हमें सुंदर बनाने वाले तो ये स्वरूपानुगुण जो माला है वही बनाने वाले हैं, इसलिए उनको पहनना वो काफी है। अच्छा, ये हुआ एक विषय। और यहाँ जब उनका दिव्य मंगल विग्रह का दर्शन हुआ तब स्वामी देखे हैं कि बहुत सुंदर रूप से वो द्वादश ऊर्ध्वपुंड्र का धारण किए हैं स्वामी। तो उनका वर्णन करते हैं इसके बाद, ऊर्ध्वपुंड्रैर् उपश्लिष्टम उचित स्थान लक्षणैः, ऊर्ध्वपुंड्रैरुपश्लिष्टम उचित स्थान लक्षणैः। उचित जो स्थान है, उचित जो लक्षण है, ऐसे ऊर्ध्वपुंड्रों का धारण कर रहे हैं स्वामी। उचित स्थान लक्षण ही, क्योंकि पवित्र माला के लिए नियम क्या है, वही पूछ रहे हैं। ऐसा आचार्य बताते हैं कि पवित्र माला के क्या है ना, तिरुवा भोजन के पह, पहले ही पवित्र माला को पहनना है, उसके बाद पहनना नहीं चाहिए, ऐसे कुछ आचार्यों का आ, अभिप्राय है। इसके बारे में बहुत स्पष्ट वचन कुछ दास देखा नहीं हूं, पर ऐसा है। पर सदनुष्ठान दर्पण इत्यादियों में देखने पर तुलसी काष्ठमाला, पद्माक्षमाला और पवित्र माला, इन तीनों को पहनना चाहिए ऐसा बोला जाता है। कुछ लोग तिरुवाराधन के समय में पहनते हैं, उसके बाद उसको उसको पहनते नहीं है। तो और भी देखना पड़ेगा, दास न जानते हुए बहुत कमेंट नहीं कर सकता। अच्छा, तो यह है। और इसके बाद ऊर्ध्वपुंड्रैरुपश्लिष्टम उचित स्थान लक्षण ही, उचित स्थान लक्षण ही ऊर्ध्वपुंड्रैः ही उपश्लिष्टम। ऊर्ध्वपुंड्र धारण करना है, उस ऊर्ध्वपुंड्र के लक्षण है, उस ऊर्ध्वपुंड्र के लक्षण है और आ, उचित स्थान भी है, उचित स्थान और लक्षण, ऐसे उचित स्थान और लक्षण वाले ऊर्ध्वपुंड्र, ऊर्ध्वपुंड्र को धारण कर रहे हैं स्वामी। ये क्या है, उचित स्थान और लक्षण क्या है? तो यह देखिए, ऊर्ध्वपुंड्र के, ऊर्ध्वपुंड्र का धारण के लिए द्वादश स्थान है। ललाट से प्रारंभ कर कर केशव, नारायण, माधव, गोविंद, विष्णु, मधुसूदन, त्रिविक्रम, वामन, श्रीधर, ऋषिकेश, पद्मनाभ, दामोदर। तो आ, हमारे पीठ में दो आएंगे तो बारह द्वादश ऊर्ध्वपुंड्र आएंगे। उनका स्थान ऐसा ऐसा बताया गया है। बस अभी अभी एक और उपन्यास समाप्त करके आया, वहाँ पुंड्र संस्कार में, संस्कार के बारे में बात कर रहा था, ये चीज वहाँ बोल रहा था। तो ये क्या है ना, उनके भी स्थान है, जैसे ललाट में है, ललाट का, ललाट में कैसा है ना, यहाँ, यहाँ से प्रारंभ करके आचार्य बोलते हैं कि हम थोड़ा नीचे धारण कर रहे हैं और भी ऊपर से धारण करना चाहिए सचमुच में। तो वहां से प्रारंभ कर कर जहां तक केश नहीं है तो केशांतम बोलते हैं, केश तक हमें ऊर्ध्वपुंड का धारण करना चाहिए। कुछ लोग क्या करते हैं ना, बहुत बड़ा यहां तक करते हैं, ऐसे नहीं, जहां तक केश उगते नहीं है तो वहां तक ही ऊर्ध्वपुंड का धारण करना है। वहां भी ये क्या है ना, एक अंगुल मात्रम, ऐसा ये जो साइड में आते हैं ना ये दो, इनको एक अंगुल, अंगुल माने समवेयर अराउंड एन इंच, एक इंच ऐसा समझिए ना, इतना मोटा इस, इसको बनाना चाहिए दोनों ओर में। और एक अंगुल ही नहीं, कुछ प्रमाणों में एक अंगुल, द्व्यंगुल, त्रिअंगुल, चतुरंगुल ऐसा भी कहा गया है। इसलिए और भी मोटा बना सकते हैं, इतने मोटा भी बना सकते हैं। तो ऐसे प्रमाण मिलते हैं। और बीच में तो अंतराल होना चाहिए, सांतरालम बनाना चाहिए ऐसा बोलते हैं। और बीच में श्रीचूर्ण का धारण, कुछ लोग क्या करते हैं ना, बहुत आ, पास पास आ, दोनों का धारण करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बीच में अंतराल रहना चाहिए। अभी अभी कुछ प्रमाण दास पढ़ा था, इस अंतराल में ही भगवान लक्ष्मी जी के साथ रहते हैं, इस अंतराल को हम मिटा दिए तो भगवान क्रोधित हो जाएंगे, ऐसा बोला जाता है। इसलिए बीच में अंतराल भी देना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग ऊर्ध्वपुंड धारण के समय में ऐसे अभी धारण करते हैं, बीच में अंतराल नहीं देते। श्री वैष्णव संप्रदाय में तो ऐसा नहीं है, बीच में अंतराल होना चाहिए, गैप होना चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे लक्षण हैं। ऐसा ही स्थान को देखने पर आ, ऐसा केशव और नारायण बोले तो ये आ, पेट के बीच में आने वाला है और वक्षस्थल में आने वाला है और कंठ के पास आने वाला है। ऐसा आ, पेट के इस ओर भुजाओं में और यहाँ बहुत सारे लोग इस ऊर्ध्वपुंड का स्थान को थोड़ा क्या कर देते हैं, ये यही रख लेते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसको यहाँ ऐसा होना चाहिए, तो साइड में होना चाहिए उसको, आ, मुंह को देखते हुए उसका फेसिंग होना चाहिए, यहाँ उसका धारण करना चाहिए। उसका उसका कुछ नाम है उस वहां का जो बोन है ना, उसका कुछ नाम है, वही करना चाहिए, ऐसा होता है। तो स्थान भी सही होना चाहिए और लक्षण भी, कितना बड़ा होना चाहिए, कितना छोटा होना चाहिए। इसलिए एक आंगुल मात्र इतना तो बनता है, इससे भी छोटा नहीं करना चाहिए। कभी कभी एक लाइन ही कुछ लोग रखते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, थोड़ा मोटा होना चाहिए ताकि अच्छी तरह दिखे। और ये जो ऊर्ध्वपुंड है ना, उसको सुंदर बनाना चाहिए। ऐसा नहीं है स्वामी हम किसी के बारे में कि, किसी विषय के बारे में चिंता नहीं करते हैं, ऐसा ही ऐसा नहीं सोचना चाहिए। सुंदर ऊर्ध्वपुंड का धारण करना चाहिए। कोई देखे तो उनको देखने से ही उनको आश्चर्यचकित हो जाना चाहिए, ऐसा ही सुंदर धारण करना। ये दास नहीं बोल रहा, ये शास्त्रों में आता है। सुमनोहरम, ऐसा जो ऊर्ध्वपुंड है उसका ही धारण करना है, ऐसा शास्त्र बताता है। कुछ लोग क्या करना बहुत तेजी से ऐसा ऐसा कर देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, उसके लिए समय बिताना चाहिए। अच्छा सुंदर ऊर्ध्वपुंड का ही धारण करना है, क्योंकि कुछ लोग तेजी से द्वादश ऊर्ध्वपुंड का धारण करने के लिए तेजी से थोड़ा कर देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। क्योंकि ऐसा आचार्य बताते हैं कि हम हम कैसे भी ऊर्ध्वपुंड का धारण करें उसको छोड़ दीजिएगा, कोई उसको देखकर ऐसा समझ सकता है ना, अरे ये क्या स्वामी ऐसा ऊर्ध्वपुंड को ऐसा ऐसा बनाए हैं, ऐसा वो सोचे तो उसका अपचार हो जाएगा। तो हम सुंदर ऊर्ध्वपुंड धारण नहीं करेंगे तो उनके अपचार के लिए हम मार्ग बना रहे हैं। तो श्री वैष्णव इतने करुणावान होते हैं कि उसका अपचार का अवकाश भी हम ना दें, ऐसी सोच से सुंदर ही बनाते हैं, बनाना है, शास्त्र भी बोलता है। तो हमें सुंदर ऊर्ध्वपुंड्र बनाना है। और ऐसे बहुत सारे लक्षण हैं, ऊर्ध्वपुंड्र ऐसा ऐसा होना चाहिए, तो पाद होना चाहिए, जहां से पाद, जहां पाद फिनिश होता है ना, समाप्त होता है ना, वहां से ये आना चाहिए। ऐसा बहुत सारे नियम हैं ऊर्ध्वपुंड्र के बारे में, तो वचनों को देखने पर बहुत सारे मिलते हैं। ये एक उपन्यास हो जाएगा।
आ, स्त्रियों के बारे में ऊर्ध्वपुंड का नियम तो ये अर्धचंद्राकृति बोलते हैं। शास्त्रों में देखने पर अर्धचंद्राकृति ऐसा ऊर्ध्वपुंड का है, उसको थोड़ा वी शेप के तरह, यू शेप के तरह ऐसा आप बनाते हैं। ऐसा बनाकर उनको श्रीचूर्ण, श्रीचूर्ण तो हर एक का एक ही तरह होता है, तो स्त्रियों का ऐसा अर्धचंद्राकृति या वो वी शेप की तरह वो आता है, ऐसा बनाकर ऊर्ध्वपुंड को उसके बाद ऐसा श्रीचूर्ण को, आ, श्रीचूर्ण का धारण करना है। ऐसा एक और नियम बोलना है तो ये जो आ, आ, वितंतु होते हैं ना, यानी विधवा स्त्री जो होते हैं, वो तो पूरी तरह इतना, इतनी, इतने बड़े, इतना बड़ा श्रीचूर्ण को धारण नहीं करते, उनको छोटा सा श्रीचूर्ण का ही धारण करना चाहिए, ऐसा भी नियम होते हैं। तो ये सब जो लक्षण है इसको यहाँ जानना चाहिए। तो वरवरमुनि स्वामी जी जो शास्त्रोक्त प्रकार है, शास्त्रोक्त लक्षण है, ऐसे लक्षण प्रकारों से जुड़े ऊर्ध्वपुंड्रों का धारण करते हैं। ऊर्ध्वपुंड्रैः उपश्लिष्टम उचित स्थान लक्षणैः, उचित स्थान लक्षण वाले ऊर्ध्वपुंड्रों के द्वारा उपश्लिष्टम, तो उनसे जुड़े हैं। हाँ, उपश्लिष्टम, इससे क्या मिलता है? स्वामी को जब हम कोई, कोई देखे तो उनको ये नहीं लगता है कि स्वामी ऊर्ध्वपुंड का धारण किए हैं, बल्कि ऐसा लगता है कि स्वामी का दिव्यमंगल विग्रह का ही एक भाग है वो ऊर्ध्वपुंड्र, ऐसा। तो कुछ लोगों के बारे में ऐसा बोला जाता है, कांची प्रतिवादी भयंकर अनंगराचार्य स्वामी थे ना, वो तो रोज द्वादश ऊर्ध्वपुंड्र धारण करते थे। तो आ, लोग बोलते हैं कि स्वामी ऐसा द्वादशोर्ध्वपुंड के साथ ही पैदा हुए हैं, ऐसा लगता है। ऐसा बोलते, ऐसा जैसा बोलते हैं ना, कर्ण ने कुंडल और वो कवच के साथ पैदा हुआ, ऐसा स्वामी शायद इस द्वादशोर्ध्वपुंड के साथ ही पैदा हुए, ऐसा जैसा बोले, ऐसा उनका ऊर्ध्वपुंड होते हैं। ऊर्ध्वपुंडैरुपश्लिष्टम उचित स्थान लक्षणैः, ऐसा ये है। हुआ कितने श्लोक हुए हैं? सात श्लोक हुए हैं। इसके बाद काश्मीर केसर स्तोम कटार स्निग्धरोचिषा कौशेयेन समिधानम स्कंध मूलावलंबिना, और स्वामी का उत्तरी का वर्णन होता है अगले श्लोक में। वो तो अगले कालक्षेप में हम देखें, अगले कालक्षेप में हम देखेंगे। ये क्या प्रश्न है?
ये क्यों यहाँ और यहाँ का आ, ये परिमाण में और आकार में एक डिफरेंस है, ऐसा पूछ रहे हैं। यहाँ देखिए, शास्त्रों में ऐसा बोला गया है, शास्त्रों में ये हर एक जगह का कैसा ऊर्ध्वपुंड्र कल्पन करना है, परिकल्पन करना है, वो बोला गया है। जैसे माथे में पहले पाद का आ, पाद का पाद का धारण करना है, उसके बाद ऐसा धारण करना है, ऐसा बोला गया है। और यहाँ पर दस का अब दिख नहीं रहा, पर यहाँ क्या करना है ना, पहले चतुरस्र बोलते हैं, एक रेक्टेंगल की तरह नीचे पाद पीठ को बनाना है, रेक्टेंगल की तरह, और उसके बाद दोनों ओर यहाँ इसका धारण करना है। तो ऐसे ही हर एक जगह में आ, शरीर में जहाँ भी कर रहे हैं वहाँ चतुरस्र रेक्टेंगल एक आ, पादपीठ बनाकर उसके बाद उनको पहन उनको धार उनका धारण करना चाहिए, ऐसा शास्त्रों में लिखित है। कुछ आचार्य ऐसा मानते हैं कि ऐसा आकार ही यहाँ भी है, पर जो कि यहाँ आंख आ जाते हैं इसलिए उस आकार में आ, ये बदलाव आ जाता है। तो देखिए, तो एक ही तरह का आकार है, पर यहाँ क्योंकि आंख आ गई है, ऐसा समझे ना, ऐसा एक रेक्टेंगल है जैसा हमारे आ, बालाजी श्रीनिवास भगवान का ये ऊर्ध्वपुंड्र है ना, जैसा होता है ये, ऐसा समझेगा, ऐसा ही है। पर आंख के आने के कारण वहां उसको हम ऐसा डिलीट कर दिए, कट कर दिए, तो वही आकार वही है। आंख यहाँ है इसलिए वो वहां से मिट जाते हैं, यहाँ आंख नहीं है इसलिए वो पादपीठ ऐसा चतुरस्र हो जाता है। ऐसा कांजी स्वामी इत्यादि कुछ आचार्य आ, मानते हैं। इसलिए दास का सिंपल जवाब ये है कि शास्त्रों में ऐसा है, ऐसा पाद की रचना करो, ऐसा धारण करो ललाट में, ये यहाँ में यहाँ ऐसा धारण करो, ऐसा शास्त्रों में लिखित है। क्योंकि यहाँ साइज में भी बदलाव आता है ना, यहाँ का साइज अलग है, वक्षस्थल में और भुजाओं में जो ऊर्ध्वपुंड है उसका साइज अलग है, परि, परिमाण अलग है, वो भी शास्त्रों में लिखित है। आ, कहीं पर अष्टांगुल होना चाहिए, कहीं पर आ, चार अंगुल होना चाहिए, ऐसा एक एक का भी परिमाण भी लिखित है। तो जैसा परिमाण में बदलाव है ऐसा ही आकार में भी थोड़ा बदलाव है, पर उसको परिशीलन करने पर आ, वो भी बदलाव नहीं है, ऐसा स्वामी कुछ लोग मानते भी हैं। तो यह विषय है। तो इससे हम आज का कालक्षेप समाप्त करते हैं। श्रीमते रम्यजामातृ मुनीन्द्राय महात्मने श्रीरंगवासिने भूयात् नित्यश्रीर्नित्यमङ्गलम्। आழ்வாரெம்பிருமானார் ஜீயர் திருவடிகளே சரணம்।
जय श्रीमन्नारायण जय श्रीमन्नारायण जय श्रीमन्नारायण जय जय जय। जय श्रीमन्नारायण।